हेलो गाइस, आज हम यूजीसी नेट का HRM का पेपर जो कि ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जून को कंडक्ट किया है एनटीए ने, उसको हम डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि किस किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए थे, क्या डिफिकल्टी लेवल था और उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो चलिए देखते हैं कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं और किस किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो देखिए, क्वेश्चंस काफ़ी फैक्चुअल पूछे गए थे पेपर के अंदर, काफ़ी टू the point थे, काफ़ी प्रोविजंस थे उसके अंदर कि कई सारे लॉज जो हैं, लेबर लॉज हैं, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट लॉ हैं, वेजेस, बोनस, फैक्ट्रीज एक्ट, तो इन सब के जो स्पेसिफिक प्रोविजंस हैं इससे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चंस पेपर के अंदर पूछे गए हैं। तो चलिए कुछ कुछ क्वेश्चंस जो हमें कलेक्ट कर पाए हैं उनको हम डिस्कस करते हैं कि किस किस टाइप के क्वेश्चंस थे। देखिए, सबसे पहला question, where is the headquarter of director general of coal mines. तो director general of coal mines जो है उनका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आया। तो इसके लिए चार ऑप्शन आपको दिए गए थे, न्यू दिल्ली, आसनसोल, धनबाद एंड कोलकाता। तो देखिए इसका आंसर है धनबाद। धनबाद झारखंड में पड़ता है, तो इसका कोल माइंस का जो हेडक्वार्टर है वो धनबाद के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। According to Mines Act nineteen fifty two, no person employed in a mine shall be required or allowed to work in the mine for more than। देखिए, अगर कोई भी पर्सन माइंस के अंदर काम कर रहा है तो according to Mines Act, Mines Act उस पर लगेगा, तो माइंस एक्ट के अकॉर्डिंग वो कितने घंटे से ज़्यादा काम नहीं कर सकता या उससे काम ज़्यादा नहीं करवाया जा सकता, तो उससे ज़्यादा दस घंटे से ज़्यादा काम नहीं करवाया जा सकता। मैक्सिमम लिमिट जो माइंस एक्ट नाइनटीन फिफ्टी टू के अंदर सेट की गई है माइंस एक्ट के वर्कर्स के, के लिए, वो टेन आवर्स है। उससे ज़्यादा आप किसी से ना काम करवा सकते हैं और ना ही वो अपनी वॉलेंट्री, वो अपनी खुद से भी दस घंटे से ज़्यादा काम नहीं कर सकता। चलिए थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं। Henry Mintzberg identified ten basic roles of the manager. देखिए हेनरी मिंटबर्ग ने क्या किया, मैनेजर्स के जो रोल्स होते हैं उनको टेन पार्ट्स में क्लासीफाई किया और टेन पार्ट्स को उन्होंने फर्दर थ्री मेजर पार्ट्स के अंदर डिवाइड किया, जिसके अंदर उन्होंने टेन पार्ट्स को पुटअप किया। तो देखिए उसके अंदर वो तीन मेन पार्ट्स थे जो वो थे इंटरपर्सनल, इंफॉर्मेशनल एंड डिसीजनल। तो देखिए इसके अंदर उन्होंने पूछा है which of the following are the parts of interpersonal role. Interpersonal role के अंदर कौन कौन से चीज़ें आती हैं। तो देखिए इसके अंदर एंटरप्रेन्योरशिप तो नहीं आएगा, क्योंकि इंटरपर्सनल रोल किसी के साथ कनेक्ट, सोशल कनेक्ट जो होता है वो होता है कि आप किसी से कैसे कम्युनिकेट कर रहे हो या कि फिर कैसे आप बिहेव कर रहे हो, तो इंटरपर्सनल के अंदर वो आता है। तो एंटरप्रेन्योरशिप इसके अंदर नहीं आएगा। सेकेंड हम देखें लाइजन। लाइजन होता है मेल जोल, किसी के साथ आप कैसे कनेक्ट कर रहे हो, तो ये लाइजन इसके अंदर आ जाएगा। फिगर हेड, आप फिगर हेड मतलब आप किसी के लिए आइडल हो, आप इस किसी के, आप उसकी आ, कोई आपके बात फॉलो करता है, तो वो भी इसके अंदर इंटरपर्सनल रोल के अंदर ही आएगा। फोर्थ आता है डिसेमिनेटर। देखिए डिसेमिनेटर का मतलब होता है प्रचार या किसी भी चीज़ को एक्सपेंड करना, तो ये इसके अंदर नहीं आएगा, इंटरपर्सनल रोल के अंदर नहीं आएगा। लीडर, लीडर कम्युनिकेट करता है अपने सबॉर्डिनेट से, तो ये इंटरपर्सनल के अंदर आ जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, B C and E, that is B C and D, fourth option में आ रहा है चारों तीनों ऑप्शन, तो इसका आंसर क्या होगा? फोर्थ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं। Grapevine chain is a form of. देखिए ग्रेप वाइन चेन होता क्या है? देखिए किसी भी फैक्ट्री के अंदर, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो लोअर लेवल वर्कर्स होते हैं वो आपस में कम्युनिकेट करने लग जाते हैं विदाउट एनी फॉर्मल अथॉरिटी और विदाउट एनी फॉर्मल इंस्ट्रक्शन। मतलब उनको कोई ऊपर से ऑर्डर नहीं मिलता, लेकिन फिर भी वो आपस में कम्युनिकेट करते हैं, आपस में रिलेशन बनाने लग जाते हैं। जैसे कि प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का कोई वर्कर है, वो अगर रेगुलरली विजिट कर रहा है मार्केटिंग डिपार्टमेंट के अंदर, तो मार्केटिंग डिपार्टमेंट का कोई वर्कर और प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का वर्कर, उनके अंदर काफ़ी अच्छी फ्रेंडशिप हो गई, वो काफ़ी अच्छे से बातचीत करने लग गए। तो अगर वो प्रोडक्शन और मार्केटिंग डिपार्टमेंट के वर्कर्स कम्युनिकेट कर रहे हैं आपस में विदाउट एनी फॉर्मल अथॉरिटी, तो वो एक इनफॉर्मल कम्युनिकेशन का पार्ट आएगा। तो उसको हम बोलते हैं grapevine chain, that is informal communication. तो इसका आंसर क्या होगा? Informal communication. अगले पे आते हैं मैच the following. देखिए मैच the following के अंदर आपको कुछ थ्योरिस्ट के नाम दिए हैं और उनको उनकी जो थ्योरीज हैं उसको एक्सप्लेन करने के लिए आपको बोला गया कि उन्होंने कौन सी थ्योरी दी है। तो देखिए एफ जेड रोथेसबर्गर एंड डिक्सन ने कौन सी थ्योरी दी है? तो देखिए उन्होंने जो थ्योरी दी थी वो थी the management and the workers. Management और वर्कर्स की थ्योरी दी है उन्होंने। एल्टन मायो, एल्टन मायो का आपने काफ़ी नाम सुना होगा, जिन्होंने हॉथॉर्न एक्सपेरिमेंट कंडक्ट करे थे। तो उन्होंने एक ह्यूमन रिलेशन अप्रोच उन्होंने डेवलप करी थी। ह्यूमन रिलेशन अप्रोच के अंदर क्या होता है, हम ह्यूमन एलिमेंट्स को कंसीडर करते हैं। तो उनके अंदर क्या आ गया, the human problems of industrial civilization. अब देखिए यहाँ पे भी लिखा हुआ है the human problems of industrial civilization. आखिर ऐसा क्यों? हम देखिए साइंटिफिक मैनेजमेंट, एल्टन मायो से पहले जो थ्योरीज आई थी वो क्लासिकल थ्योरी आई थी, जिसके अंदर साइंटिफिक मैनेजमेंट था, एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजमेंट था, ब्यूरोक्रेटिक थ्योरी थी। तो उसके अंदर वो ह्यूमन एलिमेंट को कंसिडर नहीं करते थे, वो ऑर्गेनाइजेशनल टास्क को ज़्यादा प्रेफरेंस देते थे कि ऑर्गेनाइजेशनल टास्क होने चाहिए, ह्यूमन एलिमेंट किसी भी तरीके से काम करे। तो वहाँ पर उनको ह्यूमन रिलेशन अप्रोच को बिल्कुल फॉलो नहीं किया जाता था, वो साइंटिफिक अप्रोच देते थे कि किसी भी काम को करने का कोई साइंटिफिक अप्रोच होना चाहिए, एफिशिएंट वर्कर होने चाहिए। लेकिन उन्होंने ये कभी कंसीडर नहीं किया कि कोई इनफॉर्मल कम्युनिकेशन भी होना चाहिए, उनके रिलेशंस अच्छे होने चाहिए। तो ये सब चीज़ें कंसीडर नहीं करती थी। लेकिन जब एल्टन मायो आए, एल्टन मायो ने न्यू क्लासिकल थ्योरी और ह्यूमन रिलेशन अप्रोच थ्योरी दी, तो उन्होंने कहा कि ह्यूमन रिलेशन एक काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर बन जाता है जिससे प्रोडक्टिविटी काफ़ी इंक्रीज हो जाती है। अगर अगर हम ह्यूमन रिलेशन अप्रोच को फॉलो करें तो प्रोडक्टिविटी काफ़ी इंक्रीज हो सकती है। तो उन्होंने ह्यूमन प्रॉब्लम्स को भी कंसीडर किया। तो इसलिए इसके अंदर आंसर जो आएगा हमारा क्या होगा, fourth, the human problem of industrial civilization. Douglas McGregor, देखिए डगलस मैकग्रेगर की बहुत फेमस थ्योरीज हैं, two theory, theory of X and theory of Y. देखिए theory of X and theory of Y में हमने क्या देखा था कि थ्योरी ऑफ एक्स में कहते हैं कि ऑटोक्रेटिक लीडरशिप फॉलो कीजिए, वर्कर्स वर्कर्स खुद से काम नहीं करेंगे जब तक उनको ऊपर से कोई ऑर्डर नहीं मिलेगा। और थ्योरी ऑफ वाई कहती है कि वर्कर्स खुद से ही खुद से ही काम करते हैं, उनके अंदर खुद से ही इंसेंट मोटिवेशन होता है कि वो काम करें, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करें। सो, ये सब होता है। तो इनकी थ्योरी जो होती थी human side of enterprise, human side के अंदर क्यों क्या आई थी, ह्यूमन साइड ऑफ एंटरप्राइज उन्होंने ये कंसीडर किया था कि टू टाइप के ह्यूमंस होते हैं, एक होते हैं कि खुद से काम करने वाले और एक होते हैं जिनसे ज़बरदस्ती हमें काम करवाना पड़ता है, जो कि होती है थ्योरी ऑफ एक्स, और जिनसे हम जो खुद से काम कर लेते हैं उनको बोलते हैं हम अंडर कंसिडर करते हैं थ्योरी ऑफ वाई के अंदर। चलिए, तो फिर लास्ट जो ऑप्शन बचता है रेंसस लाइकर्ट, ये तो ऑब्वियस है क्या होगा, न्यू पैटर्न ऑफ मैनेजमेंट। अगला है मैच the following. इसके अंदर कुछ क्लासिकल थ्योरिस्ट के नाम दिए हुए हैं और न्यू क्लासिकल थ्योरिस्ट के नाम दिए हैं और उनकी जो पर्टिकुलर थ्योरीज हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी पूछा गया था, तो हम उसको भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए F W Taylor, F W Taylor की साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी थी। साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी ये कहती है कि जो अपर मैनेजमेंट होगी वो पॉलिसी बनाएगी, जो लोअर मैनेजमेंट होगी वो अपना काम करेगी। तो देखिए यहाँ पे उन्होंने कहा था कि separation of planning from doing, planning अलग होगी और डूइंग मतलब वर्कर्स जो काम करेंगे वो अलग होगा। तो यहाँ पे इसका ऑप्शन जो रिलेट कर रहा है इससे वो है थर्ड, फर्स्ट का third. Henri Fayol, Henri Fayol ने कहा कि एक एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजमेंट है। हेनरी फ्योल ने केवल अपर लेवल के मैनेजमेंट के बारे में बात की। एक एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजमेंट होगा जो सारे रूल्स रेगुलेशन बनाएगा और वर्कर्स उसको फॉलो करेंगे। तो देखिए उन्होंने केवल अपर मैनेजमेंट की बात करी जिसके पास अथॉरिटी है एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो सारी अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके पास है, एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजमेंट जो कि अपर लेवल है तो उसके पास है। तो इसका ऑप्शन है first, authority and responsibility. Third Weber. देखिए वेबर की जो थ्योरी थी वो ब्यूरोक्रेटिक थ्योरी थी। ब्यूरोक्रेटिक थ्योरी के अंदर क्या होता है, एक हियार्की बनती है। हियार्की मतलब होता है कि अपर लेवल से जो आपको इंस्ट्रक्शंस मिलेंगे आप उसको फॉलो अप करेंगे एंड लोअर लेवल वही काम करेंगे जो अपर से अपर से उनको इंस्ट्रक्शंस मिले हैं। तो इसके अंदर एक हियार्की बनी थी, तो वो इसके अंदर सेकंड से रिलेट करेगा हियार्की। चलिए फोर्थ पे आते हैं एल्टन मायो। एल्टन मायो के अंदर अभी हमने डिस्कस किया कि ह्यूमन रिलेशन अप्रोच को फॉलो किया जाता है, तो यहाँ पे फोर्थ के साथ आएगा Elton Mayo human relation approach. तो चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। तो अगला क्वेश्चन कहता है the manager who is concern more for task and less for people is. अगर कोई मैनेजर टास्क पे ज़्यादा फोकस कर रहा है और पीपल पे कम फोकस कर रहा है तो वो किस टाइप का मैनेजमेंट है। तो देखिए इसके अंदर ब्लैक एंड माउंटन की एक थ्योरी थी, मैनेजरियल ग्रिड थ्योरी, हम उसको एक बार देख लेते हैं सो that हम इसका आंसर ईजिली कर पाएँ। तो देखिए ब्लैक एंड माउंटन की मैनेजरियल ग्रिड थ्योरी में क्या कहा था कि अगर कोई भी मैनेजर रिजल्ट पे ज़्यादा फोकस कर रहा है, highly focused on result and low for people, people पे कम फोकस कर रहा है, तो वो क्या आएगा, पैरिश मैनेजमेंट। क्या आएगा, पैरिश मैनेजमेंट। यहाँ पे भी यही पूछा गया आपसे कि concern more for task and less for people, तो अगर लेस फॉर पीपल है और मोर फॉर टास्क है तो यहाँ पे क्या आएगा आपका आंसर, तो पैरिश मैनेजमेंट हो गया। चलिए बाकी ऑप्शंस को भी एक बार देख लेते हैं। तो देखिए अगर कंसर्न फॉर रिजल्ट इसका भी लो हो और कंसर्न फॉर पीपल भी लो हो तो इम्पॉवरिश्ड मैनेजमेंट आएगा यहाँ पे आपका आंसर। चलिए अगर हम ये देखें कंसर्न फॉर पीपल ज़्यादा है और प्रोडक्टिविटी पे वो ध्यान नहीं दे रहा है तो यहाँ पे आएगा कंट्री क्लब मैनेजमेंट।
Country club management. और अगर आपका कंसर्न फॉर रिजल्ट भी ज़्यादा है, मतलब आप प्रोडक्टिविटी पे भी बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं, कंसर्न फॉर पीपल भी ज़्यादा है, आप पीपल से भी बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं, तो आपका आएगा यहाँ पे टीम मैनेजमेंट। तो ये सबसे बेस्ट माना जाता है। और चलिए अगर आप मान लीजिए आप सब में बैलेंस करके चल रहे हैं तो आप कहाँ पे हैं, मिडल ऑफ the road. अगला क्वेश्चन देखते हैं। In Vroom expectancy theory of motivation the term valence state. देखिए Vroom expectancy theory Victor Vroom ने दी थी, तो उसके अंदर बोला था, उन्होंने तीन चीज़ें बताई थी, वैलेंस, एक्सपेक्टेंसी एंड इंस्ट्रूमेंटेलिटी। तो देखिए वैलेंस का क्या मतलब होता है, एक्सपेक्टेंसी का क्या मतलब होता है और इंस्ट्रूमेंटेलिटी का क्या मतलब होता है, हम इन तीनों के बारे में डिस्कशन करेंगे। वैलेंस का मतलब होता है, फॉर सिंप्लिसिटी हमने तीनों को दिया है यहाँ पे ऑप्शन में, तो पहले वाले का है वैलेंस, दूसरे का है इंस्ट्रूमेंटेलिटी, दूसरे का है एक्सपेक्टेंसी सॉरी, और थर्ड है इंस्ट्रूमेंटेलिटी। तो देखिए वैलेंस का क्या मतलब है, यहाँ पे वैलेंस का उन्होंने मतलब पूछा है। तो वैलेंस का मतलब होता है the value that an individual places on a particular outcome. अगर किसी भी पर्टिकुलर आउटकम को कोई भी पर्सन उसको ज़्यादा वैल्यू देता है तो ऑब्वियस है उसकी प्रोडक्टिविटी उस प्रोडक्ट के लिए बढ़ जाएगी। तो इसको हमने किस में रखा है, वैलेंस के अंदर। एक्सपेक्टेंसी और इंस्ट्रूमेंटलिटी आप इसको पॉज करके पढ़ सकते, आपको पी डी एफ में डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया जाएगा, तो आप वहाँ से उसे डाउनलोड करके भी काफ़ी अच्छे से पढ़ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं। Placement is done after, placement किसके बाद की जाती है? तो देखिए ना, कभी भी हम एच आर में हम पढ़ते हैं रिक्रूटमेंट एक प्रोसेस होता है, सिलेक्शन एक प्रोसेस होता है, तो सिलेक्शन के बाद प्लेसमेंट आता है। तो हम इसको सीरियल वाइज देखते हैं कि आखिर सब कुछ होता है कि देखिए अगर आपको रिक्रूटमेंट करना है, मतलब आप लोगों को सिलेक्ट करना चाहते हैं, आप हायर करना चाहते हैं, तो आप कहीं पे जाकर लोगों को कलेक्ट करेंगे पहले, जहाँ से कलेक्शन करना है, तो वहाँ पे आप रिक्रूटमेंट ड्राइव चलाएंगे, मतलब आप लोगों को इकट्ठा करेंगे, तो वो रिक्रूटमेंट आएगा आपके अंदर। अगर आप उनका इंटरव्यू लेते हैं और उससे आप क्वालिफाइड इंडिविजुअल्स को सिलेक्ट करते हैं तो आपका सिलेक्शन में आएगा। सेलेक्ट करने के बाद अगर वो सिलेक्ट हो चुके हैं तो उनको राइट जॉब पे प्लेस करना प्लेसमेंट के अंदर आता है। तो यानी कि वो प्लेसमेंट जो आता है वो हमेशा सिलेक्शन के बाद आता है। तो इसका ऑप्शन क्या होगा, B. Now, what will be the minimum number of worker required for organizing a trade union for the registration according to the latest amendment of the Union, Trade Union Act nineteen twenty-six? तो देखिए ये कह रहा है कि ट्रेड यूनियन एक्ट जो नाइनटीन ट्वेंटी सिक्स है उसके अंदर अगर आपको ट्रेड यूनियन रजिस्टर कराना है तो आपके कितने मेंबर्स होने चाहिए आपके पास अवेलेबल। तो देखिए तो इसके लिए आपका ऑप्शन होगा डी, मतलब कि टेन परसेंट, मतलब जितने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर टोटल वर्कर्स हैं उसका टेन परसेंट और हंड्रेड मेंबर्स और सेवन मेंबर्स, इन तीनों में से कितने कितने भी हों आप रजिस्टर करा सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The process of comparing actual performance with standards and taking necessary corrective actions is called. तो देखिए हमने मैनेजमेंट फंक्शन के अंदर देखा था planning, organising, staffing, directing and controlling. तो कंट्रोलिंग फंक्शन याद है आपको कि जो भी हमने प्लान किया होता है उससे हम अपने एक्चुअल परफॉर्मेंस को मेजर करते हैं और जो डेविएशंस होती हैं उसको फाइंड आउट करके उसके लिए हम करेक्टिव एक्शंस लेते हैं, तो कंट्रोलिंग फंक्शन के अंदर आता है। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा आपका, controlling function, the process of comparing actual performance with standards. तो यहाँ पे आंसर क्या होगा आपका, controlling.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A type of leadership style in which the authority of decision making passes to the subordinate with the little interference of management is called. कोई एक ऐसी टाइप की लीडरशिप जिसके अंदर पावर्स हैं, अथॉरिटी है, वो सबॉर्डिनेट्स को डिलीगेट कर दी जाती है और उनमें काफ़ी लिटिल इंटरफेरेंस होता है किसका, मैनेजमेंट का, तो वो कौन सी लीडरशिप होती है? Laissez faire leadership, laissez faire leadership style. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। भारतीय मजदूर संघ वाज फाउंडेड बाय। भारतीय मजदूर संघ को किसने फाउंड किया था? ये डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा गया पेपर में, तो इसका आंसर था दत्तोपंत ठेंगड़ी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मैच the following, तो हमें इसमें कुछ थ्योरिस्ट के नाम दे रखे हैं और उसकी उनकी थ्योरी जो है उससे रिलेट करना है हमें। तो क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी दी थी किसने? इवान पेवलो ने। इसका आंसर होगा सेकेंड। सेकेंड है ऑपरेंट कंडीशनिंग, ऑपरेंट कंडीशनिंग दी थी बी एफ स्किनर ने। थर्ड है social learning theory, social learning theory किसने दी थी? एल्बर्ट बंडूरा ने। एंड फोर्थ है psycho analytical theory, psycho analytical theory किसने दी थी? सिगमंड फ्रायड ने। देखिए ethnocentric, geocentric, polycentric and regiocentric, E P R G framework से काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं और इससे रिलेट करके और इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करके काफ़ी क्वेश्चंस पुट अप किए गए थे एच आर के पेपर के अंदर। तो हम इसको एक बार बारी बारी से देख लेते हैं कि एथनोसेंट्रिक के अंदर क्या होता है, पॉलीसेंट्रिक के अंदर क्या होता है, रीजनोसेंट्रिक के अंदर क्या होता है और जियोसेंट्रिक के अंदर क्या होता है, सो that आपको इसकी अंडरस्टैंडिंग हो जाए। और अगर आपको फर्दर कोई सब्सिक्वेंट ऐसा एग्जाम देते हैं जिसके अंदर ई पी आर जी framework से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे, तो उसमें आप उसको सही से अटैम्प्ट कर पाएँ। तो देखिए एथनोसेंट्रिक अप्रोच के अंदर क्या होता है, इसको ध्यान से समझिए। एथनोसेंट्रिक अप्रोच, एथनोसेंट्रिक अप्रोच में कंपनी क्या करती है, जो उसका होम कंट्री है, जहां वो कंपनी इस्टेब्लिश हुई है, वहां के जो रूल्स रेगुलेशन और पॉलिसी उसने अडॉप्ट करी हैं उसी को all over the world apply कर देती है। और उसमें बाकी जहाँ पे ऑपरेट कर रही है, जहाँ पे उसकी सब्सिडरीज हैं, उनके अकॉर्डिंग काम नहीं करती। जो उसकी होम कंट्री है वहाँ की पॉलिसी हर जगह अप्लाई कर देगी। जैसे कि मान लीजिए कि कोई कंपनी यू एस के अंदर ऑपरेट कर रही है, वहाँ पे कोई वो प्रोडक्ट फाइव डॉलर्स का सेल कर रही है, तो इंडिया के अंदर उसका प्राइस कितना हो जाएगा, अप्रॉक्सीमेटली थ्री फिफ्टी रुपीज़। तो देखिए इंडिया के अंदर अगर वो थ्री फिफ्टी रुपीज़ में सेल करती है तो हो सकता है इंडिया के अंदर उसकी उतनी परचेजिंग पावर ना हो लोगों की, वो लोग उसको थ्री फिफ्टी रुपीज़ में ना परचेज करें, तो उसकी हो सकता है सेल्स सेल्स डिक्लाइन हो जाए। तो ये काफ़ी बड़ा ड्रॉबैक है एथनोसेंट्रिक अप्रोच का कि हमें इसके अंदर रीजन्स को और उसके लोकल मार्केट को, लोकल मार्केट की पॉलिसीज़ को या एनवायरनमेंट को देखकर नहीं चलते, हम अपनी होम कंट्री के एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग ही सारे काम करते हैं। चलिए सेकेंड आते हैं पॉलीसेंट्रिक अप्रोच। पॉलीसेंट्रिक अप्रोच बिल्कुल एथनोसेंट्रिक का अपोजिट है। इसके अंदर हम क्या करते हैं, जो एथनोसेंट्रिक अप्रोच है उसके उसके बिल्कुल अपोजिट चलते हैं। हम होस्ट कंट्री के मार्केट, जहाँ जहाँ हम ऑपरेट कर रहे हैं, जहाँ जहाँ हमारी सब्सिडरीज हैं, उनके अकॉर्डिंग, उनके मार्केट के एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग हम प्राइसिंग डिसीजन, पॉलिसी डिसीजन लेते हैं और अपनी होम कंट्री के मार्केट को इग्नोर करते हैं। तो देखिए Approach in which a country consider that each market different from each other, hence apply different techniques in different market. हर एक मार्केट के अंदर अलग अलग टेक्निक अपनाओ। जैसे कि अगर आप बांग्लादेश में सेल कर रहे हो तो काफ़ी लो प्राइस पे सेल कर रहे हो, क्यों क्योंकि वहाँ पे लोगों की परचेजिंग पावर कम है। अगर वही चीज़ अगर आप यूरोप में, यूरोपियन कंट्रीज में सेल कर रहे हो, यू एस में सेल कर रहे हो, तो वहाँ पे आप उसको प्राइजेस को हाई रख सकते हो। तो ये एक पॉलीसेंट्रिक अप्रोच है। जियोसेंट्रिक अप्रोच, देखिए जियोसेंट्रिक अप्रोच में ना तो हम होम कंट्री के मार्केट को ना ही होस्ट कंट्री के मार्केट को, हम उन दोनों के एनवायरनमेंट को इग्नोर करके हम एक ग्लोबल स्ट्रेटजी बनाते हैं और global strategy all over the world apply कर देते हैं। जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट का विंडोज़, माइक्रोसॉफ्ट का विंडोज़ आप यू एस में जिस रेट पे खरीदेंगे वही रेट इंडिया के अंदर भी आपको मिलेगा। उन्होंने जो माइक्रोसॉफ्ट के विंडोज़ का प्राइस है वो कभी भी किसी यू एस के मार्केट को देख के उन्होंने सेट नहीं किया है। उन्होंने ग्लोबल स्ट्रेटेजी बनाई कि उस अगर हम विंडोज़ का क्या प्राइस रखें so that all over the world उसको एक्सेप्टेंस मिल जाए, उसकी ऑल ओवर the world उसकी परचेजिंग पावर हो, लोग उसको परचेज करें, तो उन्होंने उसके अकॉर्डिंग अपने प्राइजेस रखे हुए हैं। तो ये एक जियोसेंट्रिक अप्रोच है। अगला आता है रीजनोसेंट्रिक अप्रोच। रीजनोसेंट्रिक अप्रोच को समझते हैं जरा। देखिए अगर हम साउथ एशिया की बात करें तो साउथ एशिया में इंडिया आता है, नेपाल आता है, भूटान आता है, बांग्लादेश आता है, पाकिस्तान आता है और श्रीलंका आता है। तो इन सब कंट्रीज, ये सारी कंट्रीज रीजनली बहुत ज़्यादा क्लोज हैं, तो इसके अंदर रीजनल सिमिलैरिटीज़ होंगी। तो अगर हम रीजनल सिमिलर कंट्रीज में रीजनल सिमिलर पॉलिसी अडॉप्ट करें तो हमारे लिए बेनिफिशियल हो सकता है। तो हम अगर इंडिया के लिए जो पॉलिसी बना रहे हैं वही पॉलिसी अगर हम बांग्लादेश में अप्लाई कर सकते हैं, तो हम क्या करते हैं, rather than classifying the market on, on the basis of particular country, we, we classify them on the basis of regions. So this is the regiocentric approach. So अब हम लास्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये है which act provide direct insurance to the worker. कौन सा ऐसा इंडिया का एक्ट है जो वर्कर्स को डायरेक्ट इंश्योरेंस प्रोवाइड करता है? तो आप इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताइए, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए सो that आपको फर्दर कोई भी वीडियोस हम अपलोड करते हैं तो आपको इसकी नोटिफिकेशन मिल जाए।